एक चुड़ैल गांव के ऊपर से जा रही होती है, तभी उसकी टोकरी में से एक अंडा नीचे गिरता है। वो अंडा आकर मीना के घर के सामने गिरता है। गिरते ही वहाँ एक पौधा आ जाता है। मीना घर के सामने पौधा देख चकित हो जाती है। थोड़ी ही देर में उस पौधे पर छोटे छोटे फल उगाते हैं और वे बड़े बन जाते हैं। मीना उसमें से एक फल तोड़ लेती है और उसे खाने लगती है। जैसे ही वो उसे खाने लगती है, उसका शरीर बिल्कुल उस ऊपर से उड़ रही चुड़ैल जैसा बनने लगता है। उसे इस बात की खबर नहीं थी। थोड़ी देर में मीना की बहन सीमा घर के बाहर चुड़ैल देख चिल्लाने लगती है। तब चुड़ैल बनी मीना कहती है, कहाँ है चुड़ैल, क्यों शोर मचा रही हो? सीमा कहती है, तू है चुड़ैल। चुड़ैल बोली, अरे अपनी बहन को नहीं पहचानती क्या, अंदर जा नहीं तो सच में चुड़ैल आ जाएगी। तभी सीमा उसे अपने हाथ देखने को कहती है। मीना जैसे ही खुद के हाथ देखती है वो भी घबराकर चिल्लाने लगती है। तभी दोनों के सामने पड़ोस की रिंकी एक फल खाने लगती है और वो भी चुड़ैल बनने लगती है। फल को खाते ही मीना चुड़ैल बनती है और रिंकी भी चुड़ैल बनती है। तब सीमा बोली, तुम दोनों को चुड़ैल जैसा महसूस हो रहा है क्या? तभी मीना के शरीर में बिजली दौड़ती है और वो सीमा पर हमला करने आगे आती है। तभी रिंकी उसके हाथों को पकड़ लेती है और सीमा को कहती है, अरे सीमा जा तू, हमारे अंदर की शैतानी ताकत बाहर आने से पहले पहाड़ी वाले बाबा को लेकर आ। सीमा वहाँ से भागकर बाबाजी के पास आती है और उन्हें को सब कुछ बता देती है। तभी वे एक बड़ा सा सर्कल तैयार करते हैं, दोनों उसमें चले जाते हैं। इधर मीना रिंकी दोनों खूंखार बनकर आपस में लड़ने लगती है। दोनों के झगड़े में गांव के घर तहस नहस होने लगते हैं। तभी हवा में एक सर्कल तैयार होता है। बाबाजी और सीमा उसमें से बाहर आते हैं। वे सीमा को हनुमान चालीसा का पाठ करने को कहते हैं और उन दोनों पर जादुई शक्ति बरसाते हैं। रिंकी और मीना भी अपनी शक्ति फेंकती ही, लेकिन चालीसा के पाठ से दोनों की शक्ति कमजोर हो जाती है और दोनों के शरीर से काली ताकत बाहर निकलती है और वे पहले जैसी बन जाती है।